हेलो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्थी सा झटपट बनने वाला नाश्ता। सिर्फ दो तीन बूंद तेल से हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले ली है एक कटोरी सूजी और इसमें हम डाल देंगे आधी कटोरी दही। आप किसी भी मेजरमेंट से सूजी लें, उससे हाफ आपको दही लेना है। तो यहाँ पर देखिए गाइस, अभी हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप में पानी और पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही डालना है और इसे हम इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है, थोड़ा सा इसे थिक ही रखना है। तो यहाँ पर देख ही सकते हैं गाइज, मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ही डाला है अभी। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इसे मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें डाल देते हैं काली मिर्च कुटी हुई और इसमें हम डाल देते हैं गरम मसाला, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, जीरा, नमक और थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है आमचूर पाउडर। उसके बाद में हम इसे हेल्थी बनाने के लिए इसमें डाल देंगे टमाटर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ मैंने इसमें डाल दिया है प्याज और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइस, इसको बस इसी तरह से थिक रखना है, ज़्यादा इसको पतला बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे और अच्छी तरह से अब हम इसे मिक्स कर देंगे। तो चलिए अभी हम इसे रख देते हैं मिक्स करने के बाद में 10 मिनट के लिए कवर कर कर। तो 10 मिनट के बाद ही हमारा जो बैटर है वो अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस 10 मिनट हो चुके हैं, तो ये देखिए बिल्कुल सेट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं बेकिंग पाउडर। आपके पास अगर बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा इनो डाल दें, इससे हमारा बैटर जो है थोड़ा सा फूल जाएगा और बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता जो है वो बनकर तैयार होगा। तो चलिए अभी हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइज, मैंने इसको मिक्स कर दिया है। तो चलिए चलते इसे बनाने के लिए। अभी यहाँ पर ले लिया है मैंने सैंडविच मेकर, जिसमें हम सैंडविच बनाते हैं और इसे हम अच्छी तरह से ऑयल से ग्रीस कर देंगे। अगर आपके पास बटर है तो आप इसे बटर से ग्रीस करें, बटर लगाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़िया आएगा इसका और भी। तो यहाँ पर देखिए गाइस, इसको मैंने दोनों साइडों से अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। अभी हमने जो बैटर बनाकर रखा है उसको हम इस तरह से डाल देंगे और अच्छी तरह से फैलाकर इसे हम फिल कर देंगे दोनों साइडों से। अगर आपके पास ये मशीन नहीं है तो फिर भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तवे पर भी मैं आपको इसे बनाना बताऊंगी, तो आप चिंता मत करें। तो चलिए पहले हम इसे मशीन में बनाकर बता देते हैं, फिर हम आपको तवे पर भी बनाकर बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए गाइस, इसको फिल करने के बाद में फिर हम इसे इस तरह से बंद कर देंगे और लो फ्लेम पर ही हम इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। तीन मिनट पकाने के बाद में मैंने इसकी साइड को चेंज कर दिया है। अगर हम लो फ्लेम पर पकाएंगे तो ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए गाइस, दोनों साइडों से मैंने इसे अच्छी तरह से पका लिया है।
अभी मैंने इसको चेक किया है तो ये अभी थोड़ा सा कच्चा है तो थोड़ा सा हम इसे और पका लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइस, दोनों साइडों से अच्छी तरह से सिक चुका है। तो चलिए अभी हम इसे निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच ले लिया है और ये देखिए इसने अपने आप ही अपनी साइड्स को छोड़ दिया है जब ये पक चुका है। तो चलिए अभी हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए गाइस कितना ज़्यादा बढ़िया बना है हमारा सैंडविच। तो देखिए खाने में ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा अगर आप इस रेसिपी को एक बार बनाएंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अभी हम इसे तवे पर बना लेते हैं। इसके लिए पहले तवे को अच्छी तरह से इस तरह से ऑयल लगाकर ग्रीस कर लें। उसके बाद में बैटर को बनाकर रखा है, इसको इस तरह से अच्छी तरह से फैला दें। ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है, थोड़ा सा इसे इस तरह से थिक ही रखें। तो यहाँ पर देखिए एक चम्मच ले लिया है और इस तरह से चम्मच से इसकी साइडों को सेट कर दें। उसके बाद में इसे एक बर्तन की मदद से कवर कर दें। अगर आपके पास बाउल है इस तरह से तो आप इसे इस तरह से कवर कर कर पकने दें लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए गाइस तीन मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अभी हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये नीचे से अच्छी तरह से सिक चुका है। तो चलिए पहले हम इसकी साइड्स को इस तरह से छुड़ा लेते हैं, उसके बाद में फिर हम इस तरह से इसी साइड को चेंज कर देंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया से सिक चुका है, कितना क्रिस्पी लग रहा है। तो इस तरह से अभी हम इसे इस साइड से भी अच्छी तरह से सेक लेते हैं। तो ये लीजिए मैंने इसको दोनों साइडों से अच्छी तरह से सेक लिया है। हमारा ये सैंडविच बनकर भी तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी हम इस तरह से इसे कट कर लेते हैं। हमारा गर्मा गर्म नाश्ता जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बाय बाय गाइज, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।